Ladakh में हमारे साथ श्वेता सिंह इस वक्त मेरी सहयोगी मौजूद हैं, जो लगातार वहाँ से आपको अपडेट्स दे रही हैं। श्वेता सिंह, Army Chief Ladakh और Leh के दौरे पर पहुँचे हैं। एक तरफ जहाँ चीन में हम देख रहे हैं सोशल मीडिया पर लोग तस्वीरें डाल रहे हैं, आरोप लगा रहे हैं कि अपने सैनिकों के शव तो दिखा देते, उनकी अस्थियों को डब्बे में बंद करके चोरी छुपे लेके जा रहे हो। भारत के सेना प्रमुख का घायल सैनिकों से अस्पताल में मिलने जाना और उसकी तस्वीरें दुनिया के सामने आना, यह क्या संदेश देता है?
ये संदेश देता है कि हिंदुस्तान को अपनी, अपने शौर्य का प्रदर्शन करते हुए जरा सी भी शर्मिंदगी नहीं होती है। हमने अगर अपने जवानों को के, के बलिदान को देखा था तो ये वही जवान थे जिन्होंने चीनियों को सामने किसी गत का नहीं छोड़ा। 16 की तो उसी समय ऑन द स्पॉट जान चली गई थी और बाकी जितने घायल थे जाने उस उस तरफ क्या हुआ कि आज चीन की सोशल मीडिया में इस तरह की चीख पुकार हमें देखने को मिल रही है। आज अगर हम जनरल नरवणे की वो तस्वीरें देख रहे हैं रोहित, चूँकि वो अस्पताल का, मिलिट्री हॉस्पिटल का इलाका, कोरोना का समय है, इसीलिए जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, जो मीडिया के कैमरे वहाँ पर नहीं, इसीलिए जो सेना की तरफ से एक कैमरा पर्सन को रखा गया, लेकिन तस्वीरें बाहर लाई गई। आप उस संक्रमण का खतरा उन सैनिकों पर जो कि इस समय घायल है नहीं छोड़ सकते हैं, लेकिन वो तस्वीरें लाई गई ये बताने के लिए कि ये देखिए, यही है हमारे वो वीर सैनिक जो लड़ रहे थे वहाँ पर, लड़ते लड़ते इस तरह से घायल हुए हैं, लेकिन मां भारती का एक इंच जमीन सामने दुश्मन को उस पर कदम नहीं रखने दिया है। LAC को लेकर जो भी विवाद चल रहा है उसमें उस ग्रे एरिया को लेकर विवाद चल रहा है, बार बार जमीन को लेकर एक, एक, एक रस्साकशी देश में शुरू हो जाती है, लेकिन हमारे जवान इतने कमजोर नहीं हैं कि वो अपनी जमीन जरा सी भी अपने दुश्मन को लेने दे। वो वहाँ पर डटे हैं, चीन आगे बढ़ता है तो वो उसे पीछे हटाने की कोशिश करते हैं और LAC के सामने की टकराव की पूरी तस्वीरें जिसमें शौर्य की गाथा, उन तस्वीरों में रोहित।
श्वेता, जो खबर आ रही है लगातार वो ये कि दोनों देशों के बीच सैनिक स्तर की बातचीत में एक हद तक सहमति बन गई है कि डिसएंगेजमेंट दोनों तरफ से किया जाए। इसका मतलब क्या है और क्या कोई टाइमलाइन जैसी चीज अगर तय हुई है या होगी तो वो सार्वजनिक की जाएगी?
टाइमलाइन सार्वजनिक की जाएगी, लेकिन अभी तय नहीं है रोहित। जब 6 तारीख को ये बैठक हुई थी जिसके 9 दिन बाद Galwan की घटना हो गई, इसीलिए भारत इस समय एक टाइमलाइन मांग रहा है चीन से कि आप सहमति तो कह, कह कर रहे हैं कि ये डिसएंगेजमेंट होगा, यानी कि अभी जो लॉक्ड इन बैटल एक तरह से नजर आता है कि आँखों में आँखें डालकर डटकर अपनी जगह पर भारतीय सेना खड़ी है और चीन डिसमेंटल नहीं करना चाहता है वो विवादित पोस्ट जो उसने रातों रात खड़े करने का प्रयास किया, जिसे लेकर यह गतिरोध और हिंसात्मक टकराव देखा गया दोनों देशों के सैनिकों के बीच। तो भारत ने इस बार साफ तौर पर कहा सबसे पहले आप डिसएंगेजमेंट कीजिए। चीन ने पिछली बैठक में भी कहा था हाँ हम करेंगे डिसएंगेज, लेकिन डिसएंगेजमेंट के आगे वो डिसमेंटलिंग उन्होंने नहीं की थी। इसीलिए भारत ने इस बार कहा कि आप डिसएंगेज कीजिए, आप पीछे हटते हुए हमें टाइमलाइन दीजिए कि आप कब तक पूरी तरीके से अपनी सेना को वहाँ से हटाएँगे। चीन ने अभी तक इस पर कुछ कहा नहीं है, लेकिन रोहित, अभी तक जो अंदर से जानकारी जो सूत्रों के हवाले से हमारे सामने आ रही है वो यही है कि चीन पिछली बार से ज्यादा सकारात्मक दिख रहा है। अब पता नहीं वो हमारी सैन्य ताकत का दबाव उस पर पड़ रहा है या उसे समझ में आ रहा है कि दुनिया को उसकी गलतियां दिख रही हैं।
एक आखिरी सवाल श्वेता, आप भी लगातार देख रही होंगी, चीन के ग्लोबल टाइम्स के हवाले से बार बार एक के बाद एक जिस तरीके के ट्वीट्स किए जा रहे हैं, उसका मतलब क्या है कि हमारे सैनिक तो सोते में भी बंदूक नहीं छोड़ते हैं, देखिए पकड़े रहते हैं, ऐसा वीडियो ट्वीट करना, या यह कहना कि भारत की हिंदू राष्ट्रवादी सरकार यह समझ ले कि चीन उसके दबाव में आने वाला नहीं है। अगर दबाव में नहीं है तो बार बार उसकी नारेबाजी करने की जरूरत क्यों पड़ रही है?
ये अपने आप में बहुत कुछ कह दे रहा है। भारत अपनी तरफ से कोई भी प्रोपेगेंडा वीडियो जारी नहीं कर रहा है रोहित। और हम बताएं आपको कि हम पूरी तरीके से इसमें कोशिश करते हैं कि भले ही यहाँ पर फ्लाइट्स भारतीय वायुसेना की हो, लेकिन हम रियल टाइम उसे कभी नहीं दिखाते हैं। जबकि अगर प्रोपेगेंडा का प्रयास होता रोहित, तो हम live में आपको वो दिखाने का प्रयास करते कि किस तरीके से हमारी सॉर्टीज लग रही हैं और किस तरह की तैयारियां हो रही हैं। लेकिन भारत कभी भी ऐसे उकसावे वाली चीजें करता नहीं है। चीन की तरफ से अगर ये सारी चीजें हो रही हैं तो उसे भी मालूम है कि कहीं ना कहीं उसकी कमजोरी है, कहीं ना कहीं हिंदुस्तान की ताकत है। और ये तो छोटे से छोटे वीडियोस में हम देख ले रहे हैं रोहित कि चीन किस तरह से भारतीय सैनिकों की ताकत, जो कि गुत्थम गुत्था में भी उतने अच्छे से ट्रेंड होते हैं जितने की हथियार। और जहां तक चीन हथियार लेकर सोने की, की बात कर रहा है, तो हमारे जो सैनिक बैठते हैं एम्बुश में या फिर LAC पर भी जो बंदूक की सिर्फ नली जो है वो नीचे की तरफ पॉइंट करती है, या फिर सियाचिन में जब अपने उस भयंकर ठंड में सोते हैं, वो वो भी अपने वेपन्स को लेकर सोते हैं। कोई भी सैनिक सोते हुए ही सही, अगर ड्यूटी पर है, अगर 24 घंटे, अगर मान लीजिए 6 महीने उनकी डिप्लॉयमेंट है एक जगह पर, तो वो सो भी रहे हैं तो अपनी वर्दी और अपनी बंदूक के साथ in a state of readiness. और LAC पर तो ये बिल्कुल हो रहा है। भारत को प्रोपोगेट करने की जरूरत नहीं है, चीन को शायद जरूरत हो इस प्रोपेगेंडा की।
आखिरी चीज और बता दीजिए, इससे पहले हम बहस पर जाएं श्वेता, मौजूदा स्थिति वहां LAC पर क्या है आपकी जानकारी के मुताबिक? क्या अभी भी तलवारें खिंची हैं, बंदूकें तनी हैं एक दूसरे पर, या हालात थोड़े से नरम पड़े?
रोहित देखिए, जैसे अभी तक मेजर जनरल की बातचीत हो रही थी आपस में, जो कि कल कोर कमांडर स्तर की बातचीत भारत की तरफ से लेफ्टिनेंट जनरल, उनकी तरफ से जो कि कोर उनके नीचे आता है, अधीन आता है, तो मेजर जनरल वहां से। लेकिन बता रहे हैं कि कल की बातचीत के बाद और आज जनरल नरवणे के दौरे के बाद स्थितियां बेहतर होंगी। चीन ने अपनी तरफ से जिस तरह की बातें पब्लिक डोमेन में डालनी शुरू की हैं, ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा संकेत है। दुनिया में यूएनएससी को लेकर जो चीजें सामने आ रही हैं वो भी अपने आप में बहुत बड़ा संकेत है। और उन सारी चीजों को देखते हुए हम इतना कह सकते हैं कि तनाव है, हाँ है, वो इसीलिए है क्योंकि ग्राउंड का जो सैनिक है वो तब तक अपने आप को रिलैक्स नहीं कर सकता है या टेंशन को डिफ्यूज होने की बात नहीं कह सकता है जब तक कि फाइनल ना हो जाए, चीन इस टाइमलाइन की बात ना कर ले। पैंगोंग सो और Galwan घाटी दोनों जगह पर इस तरह की तनाव की स्थिति है, क्योंकि पैंगोंग सो पर तो चीन अपने सैनिकों की संख्या को कम से कम परसों तक बढ़ा रहा था रोहित, इसीलिए तनाव तो है, लेकिन उम्मीद अब काफी ज्यादा है कि चीजें जल्दी डिफ्यूज करेंगी यहां।